तो सोचो ऑलरेडी कितनी ज्यादा हाइप बन चुकी है Roman Reigns and Cody Rhodes की पूरे मैच के लिए, लेकिन इमेजिन अगर इस मैच में एक STIPULATION ऐड हो जाती, भाई साहब बता रहा हूं मैं, हाइप छत फाड़ हो जाती। छत फाड़ कोई वर्ड होता है मुझे नहीं पता। So hello everyone and welcome back to new video. WrestleMania 39 की night 2 के ऊपर Roman Reigns and Cody Rhodes का मैच होगा, जिसके लिए ऑलरेडी हम लोग बहुत ज्यादा हाइप है। एक बार फिर से कॉमेंट में बता देना तुम लोग किसकी तरफ हो, टीम रोमन या फिर टीम कोडी। लेकिन रिसेंट टाइम में कुछ UPDATES आई सामने की इस वाले मैच में डब्ल्यू डब्ल्यू पॉसिबली एक STIPULATION ऐड करने वाली थी। और भी कुछ न्यूज एंड UPDATES है because Vince McMahon आएंगे wrestlemania के अंदर। एक बुरी खबर भी है wrestlemania को लेकर, अगर इतनी अच्छी खबर आ रही है। और, और भी कुछ news and updates, so without wasting any time, वही सस्ता dialogue, let's begin this video. लेकिन चलो पहले मैं वीडियो को शुरू करने वाला हूं हमारे visionary revolutionary Seth freaking Rollins के साथ में। सेथ रॉलिंस का जो मैच है वो भी ऑफिशियल है wrestlemania को लेकर, because हमारे सेथ रॉलिंस फेस करने वाले लोगन पॉल का। अभी नाइट वन या फिर नाइट टू के ऊपर मैच होगा, डब्ल्यू डब्ल्यू काफी जल्दी कंफर्म करती हुई नजर आएगी। बट रिसेंट टाइम में सेथ रॉलिंस की wrestlemania स्पेशल इंटरेस्ट को लेकर कुछ बातें रिवील हुई हैं और बताया जा रहा है कि ऐसा आइडिया पिच किया गया था बैक STAGE के ऊपर कि जो सेथ रॉलिंस है वो wrestlemania में जो जोकर की अटायर है उसके अंदर आते हुए नजर आएंगे, उसके अंदर वो करने वाले हैं अपनी एंट्री। Because अगर आपको याद होगा जो wrestlemania का पैरोडी वाला ट्रेलर आया था सामने, उसमें सेथ रॉलिंस ने जोकर वाला रोल प्ले किया था, राइट, और फैंस को वो चीज काफी पसंद भी आई थी। तो इसलिए बताया जा रहा है ये आइडिया पिच किया गया था बैक STAGE के ऊपर कि जब wrestlemania के अंदर हमारे सेथ रॉलिंस एंट्री करने वाले हैं तब वो जोकर की अटायर के साथ ही एंट्री करते हुए नजर आए, तो ज्यादा वो अच्छी चीज होगी। बाकी let's see W W क्या डिसाइड करती, क्या चीजें फाइनल अभी वही बात तो कंफर्म नहीं है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि जोकर वाली चीज के अंदर अपनी एंट्री करना एक अच्छा खासा चॉइस है सेथ रॉलिंस के लिए। अपना ओपिनियन बताना कमेंट सेक्शन में कि आपके हिसाब से डब्ल्यू डब्ल्यू को ये सेथ रॉलिंस की स्पेशल वाली एंट्री करवानी चाहिए या फिर नहीं। अब बात करते हैं wrestlemania के अंदर एक बहुत ही बड़ी सेलिब्रिटी अपीयरेंस के बारे में, जो कि अभी से हो चुकी है कंफर्म, because recent time में जो बातें रिवील हुई है उसके हिसाब से लिल उजी हमें परफॉर्म करते हुए नजर आएंगे या फिर एटलीस्ट वो अपीयर होते हुए नजर आएंगे wrestlemania के अंदर। जिन्हें नहीं पता वो काफी फेमस अमेरिकन रैपर सिंगर है, तो इसलिए मेरे हिसाब से जस्ट अपीयर तो नहीं होंगे बल्कि एक्चुअल में वो आएंगे wrestlemania के अंदर परफॉर्म करने के लिए। उनके लिए जो पॉपुलैरिटी है वो काफी ग्लोबली वर्ल्ड वाइड है। रिसेंट टाइम में होता क्या है उसको लेकर एक जो पोस्टर टाइप है वो आया सामने, वो देख पा रहे होगे। यहाँ पर भाई बैक STAGE के ऊपर आगे से वेन्यू के लगा हुआ है कि जो हमारे लिल उजी है वो यहाँ पर आते हुए नजर आएंगे, जो कि एक तरह का आ, कह सकता हूँ बेसिकली डब्ल्यू डब्ल्यू की एक एडवर्टीजमेंट टाइप सी, जहां तक मुझे तो ये भाई वेन्यू की फोटो ही लग रही है, तो इसलिए यहाँ से बात कंफर्म होती है कि वो भी आएंगे wrestlemania के अंदर और वो परफॉर्म करेंगे। और मुझे लग रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू ने और भी कुछ बड़ी सेलिब्रिटीज को तो जरूर अप्रोच किया ही होगा। अब चलो बात करते हैं wrestlemania 39 के STAGE की कुछ कंस्ट्रक्शन अपडेट के बारे में, because कितने दिन बाकी रह गए आज इंडिया के हिसाब से तीस तारीख हो चुकी है, एक दो, दो दो से तीन दिन और मैक्सिमम, और फाइनली wrestlemania का शो हमें होता हुआ नजर आएगा। तो रिसेंट टाइम में जो अपडेटेड कंस्ट्रक्शन की फोटो है वो भी आई है सामने, वो भी आप लोग देख पा रहे हो। अब यहाँ पर अगर तुम ध्यान से देखो, एक अच्छी न्यूज ये है कि जो सामने आपको हेल इन अ सेल स्ट्रक्चर दिख रहा है वो सिल्वर वाला एज पर रिपोर्ट्स, और जो red hell in a cell structure है वो इस साल बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। तो यस, ये थोड़ी सेटिस्फाइंग, थोड़ी अच्छी न्यूज आई है सामने। प्लस तुम लोग जो एंट्रेंस Ramp है या फिर जो पूरा आप कह सकते हो चलने वाला जो कहते हैं उसे क्या कहते हैं, कारपेट, कारपेट तो नहीं, हाँ Ramp ही सही है यार वर्ड, Ramp जो है वो आप लोग देख पा रहे हो कितना लंबा चौड़ा एक्चुअल में stage से लेके, और अभी फिलहाल तो दिख तो सीधा सीधा रहा है, लेकिन अभी फिलहाल वो सही से पूरी तरीके से ना कंप्लीट वगैरह होना बाकी है, अभी तो जस्ट कंस्ट्रक्शन चल ही रही है। और हाँ, मुझे लग रहा है कल तक जो पूरा stage है वो भी डब्ल्यू डब्ल्यू वाले रिवील करते हुए नजर आएंगे, कल या फिर परसों सुबह तक जो stage है वो पूरे तरीके से कंप्लीट होने वाला है। ये कुछ अच्छी न्यूज है कि फाइनली जो केज है वो हो चुका है सिल्वर का, और एंट्रेंस Ramp की जो लेंथ है वो भी अच्छी खासी दिखाई दे ही रही है। अब चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। इस बार ये हॉल ऑफ फेम के बारे में जुड़ी है। इस साल का जो हॉल ऑफ फेम है उसके लिए ऑलरेडी काफी सारी चीजें अनाउंस हो चुकी है, लेकिन बात करें वॉरियर अवार्ड के बारे में तो रिसेंट टाइम में लेट टिम वाइट को जो वॉरियर अवार्ड है वो जग गया है डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी की तरफ से, और ये बात उन्होंने ऑफिशियली अनाउंस भी कर डाली। जिन लोगों को नहीं पता है ये लॉन्ग टाइम रेफरी थे डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के अंदर, इनका करियर जो पूरा कंपनी में वो एज ए रेफरी ही था, लेकिन रिसेंट टाइम में वो पास अवे हो गए थे। तो कुछ इस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू उन्हें पूरे तरीके से you know hall of fame में इंडक्ट करेगी ताकि उनके पूरे करियर को एक लेगेसी प्रोवाइड कर सके। अब चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। इस बार विंसेंट कैनेडी मैकमैन के बारे में जुड़ी है। अब विंस मैकमैन आएंगे क्या wrestlemania 39 में या फिर नहीं आएंगे, से काफी सारे लोगों के माइंड में क्वेश्चन होगा। तो रिसेंट टाइम में इसको लेकर मल्टीपल रिपोर्ट्स आई हैं सामने। एक रिपोर्ट का मानना यह है कि हाँ जो निक खान है वो बुला सकते हैं हमारे विंसेंट कैनेडी मैकमैन को। इवन एक रिपोर्ट का ये भी कहना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू वालों ने एक इनवाइट भेजा विंस मैकमैन को कि भाई आप आओ wrestlemania की बैक STAGE के ऊपर और नाइट वन और नाइट टू दोनों को ज्वाइन करो बैक STAGE से। या फिर ये बताया जा रहा है कि may be just W W दिखाए कि जो एज ऑडियंस के बीच में जैसे होता है ना कि निक खान या फिर विंस मैकमैन ये सब आगे बैठे होते हैं, तो कुछ इस तरीके से पूरे शो को अटेंड करते हुए नजर आए। यानी कि ओवरऑल किसी न किसी तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू चाहती है कि जो विंस मैकमैन है वो wrestlemania का पार्ट हो। बाकी देखो आने वाले टाइम में क्या होता है, मुझे लग रहा है एटलीस्ट वो बैक STAGE के ऊपर तो होंगे, because of course ये डब्ल्यू डब्ल्यू का एक बहुत ही ज्यादा बड़ा शो होने वाला है। अब उनका इन्फ्लुएंस होगा या फिर नहीं ये तो बाद में पता लगेगा। अब जो नेक्स्ट अपडेट है वो इस बार पैट मैकाफी के बारे में जुड़ी है, जो कि इस वीडियो की बुरी खबर है, because recent time में बात कंफर्म हो चुकी है कि जो पैट मैकाफी है उनका शायद wrestlemania के अंदर कोई भी रोल नहीं होने वाला है। होता क्या ये जो अपडेट एक तरह की वो निक खान खुद प्रोवाइड करते हुए नजर आए। निक खान से पूछा था पैट मैकाफी के बारे में और उनके wrestlemania के स्टेटस के बारे में, तो यहाँ पर निक खान ये कहते हैं देखो करंटली भी फिलहाल हमारे पास कोई भी ऐसे प्लान्स नहीं है उनके लिए, और पैट मैकाफी इसका क्लियरली मतलब ये है कि अब वो wrestlemania के अंदर अपीयर नहीं होने वाले, ना कि एज अ कमेंटेटर और ना ही डब्ल्यू डब्ल्यू किसी और तरीके से पैट मैकाफी को इस साल grandest stage of them all के अंदर यूज करेगी। मुझे लग रहा है यार एटलीस्ट अगर कमेंट्री में यूज करती या फिर अगर पैट मैकाफी के पास टाइम होता वो कमेंट्री के लिए आते तो wrestlemania और थोड़ा स्टूपेंडियस बन सकता था अगर तुम्हें लास्ट ईयर का जो उनका INTRO वो याद होगा। अब चलो बढ़ते हैं आज की हमारी सेकंड लास्ट अपडेट की तरफ, और इस बार ये ऑल माइटी बॉबी लैशली के बारे में जुड़ी है। और लग रहा है अभी भी जो बॉबी लैशली के wrestlemania के प्लान्स हैं वो डामाडोली हैं। होता है कि रिसेंट टाइम में हमारे लैशली का इंटरव्यू होता हुआ नजर आया। लैशली से पूछा जाता है कि भाई आपका wrestlemania का क्या कुछ सीन है, आपको मैच वैच मिल रहा है या फिर नहीं? वो कहते हैं देखो भी फिलहाल मेरे अलावा भी जितने लोग हैं जब हम लोग wrestlemania की तरफ बढ़ते हैं उनका एक ही होता है कि उन्हें एक बड़ा आइकॉनिक मैच चाहिए, क्योंकि वहां पर हंड्रेड और थाउजेंड्स ऑफ पीपल आते हैं और हम लोग उसके सामने परफॉर्म करना एक बहुत अच्छी चीज समझते हैं, राइट। और बात रही मेरे बारे में और ब्रे वायट के बारे में, तो यहाँ पर वो कहते हैं कि भाई मेरे हिसाब से अगर किसी इंसान को भी रियल चैलेंज चाहिए तो मैं एक रियल चैलेंजर हूँ। अगर कोई भी रोस्टर के अंदर सोचता है कि भाई उसे एक अच्छा खासा तगड़ा चैलेंज चाहिए तो उसके लिए बॉबी लैशली अवेलेबल है। यानी कि स्टिल उनका मैच कंफर्म नहीं है। यहाँ पर ब्रे वायट के बारे में उन्होंने ऐसे कोई बड़ी बात कही नहीं, उन्होंने बस सीधा ये कहा है कि भैया सबके लिए खुला चैलेंज है, जिसको भी चैलेंज चाहिए आओ और मेरे से कंपीट करो wrestlemania में आके। तो मुझे लग रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू किसी ना किसी तरीके से यार लैशली को मिस तो नहीं करवा सकती मैच कार्ड से। अब मैच कंफर्म करती है या फिर ये तो बात की बात होने वाली है, यानी कि एटलीस्ट एक Wrestlemania मोमेंट I guess वो डिजर्व तो यार करते हैं। चलो बढ़ते हैं आज की हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ। इस बार ये wrestlemania 39 के बारे में ही जुड़ी है, लेकिन बात करते हैं Roman Reigns एंड कोडी के मैच की STIPULATION के बारे में, बिकॉज ऑलरेडी इस मैच की इतनी हाई बन चुकी है, लेकिन इमेजिन अगर इस मैच के अंदर एक STIPULATION ऐड हो जाती तो आई थिंक जो हाइप है वो डबल ट्रिपल होने वाली थी। रिसेंट टाइम में ये वाली भी जो अपडेट है वो रेसलिंग विद ब्लॉग की तरफ से आई सामने, और बताया जाए कि Roman Reigns एंड कोडी के मैच में पहले डब्ल्यू डब्ल्यू वालों ने एक लास्ट मैन स्टैंडिंग की जो STIPULATION है वो ऐड की थी, लेकिन लेटर ऑन डब्ल्यू डब्ल्यू ने जो STIPULATION है उसे गायब कर डाला। उसका रीजन कुछ अननोन सा बताया जा रहा है, क्योंकि क्रिएटिव टीम के काफी सारे जो मेंबर्स हैं उन्होंने इस आइडिया को डिसअप्रूव किया और डब्ल्यू डब्ल्यू ने फाइनली ये जो आइडिया वो ड्रॉप कर दी कि नहीं भाई रोमन कोडी का मैच हम लोग नॉर्मल मैच रखेंगे, ये एक लास्ट मैन स्टैंडिंग मैच बिल्कुल नहीं होने वाला है। अब देखो मुझे लास्ट मैन स्टैंडिंग मैच से रोमन और ब्रॉक का मैच आता था समर स्लैम का, वहां पे भी तो ऊसोस आगे से पता नहीं क्या क्या पलटाना पड़ गया था ब्रॉक के ऊपर। तो मुझे लग रहा है कि मैनेजमेंट को लगा फिर से हम लोग वैसी एंडिंग करेंगे तो फैंस को वो चीज पसंद आने नहीं वाले, और ऑफकोर्स उसमें तो ब्रॉक ने क्या भाई ट्रक वर्क से पलटा वलटा सब कुछ दी थी। तो कोडी आई थिंक वैसे करेंगे थोड़ा अननेचुरल टाइप लगेगा, दैट्स वाई डब्ल्यू डब्ल्यू ने मुझे लगता है ये आइडिया ड्रॉप कर दिया। लेकिन फिर भी कोई STIPULATION ऐड होती जैसे हेल इन अ सेल हो गया, ये सभी तो थोड़ा और मजा आता है wrestlemania में, लेकिन फिर भी एंटिसिपेटेड मैच होगा टीम रोमन या फिर टीम कोडी, बताना कमेंट सेक्शन में। एंड बाय द वे आज की वाली वीडियो बस यहीं तक थी। अगर ये वाली वीडियो पसंद आई है फटाफट से इस वाली वीडियो को नीचे लाइक करो, साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो चैनल को, बेल नोटिफिकेशन को करना ऑन। मिलता हूं आपसे आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ही ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.